बड़े फक्त के साथ कहता हूँ कि मेरा मानना है कि आज के समय का सबसे बड़ा सिव का कोई दूथ है तो हमारा नेंद भाय मोदी है तो मुझे उसको भगमान मानना है और महरास्ट में यहां से जाने के बाद हमारा भूमी पूजन है महरास्ट में नेंद भाय मोदी जी का इस देश का क्योई भी गाओं नहीं होगा जिस गाओं में नरेन मोधी भाजी से लोगं का मंदीर नहीं होगा भग्मान बाफ construction का निर्मान लोगों बोलते हैं भासन देते हैं अध़ि इसने तो मताया है हम बोलते नहीं है घंट्ली से तेकि माहा आधारी में मतनmeal में। आंने परना ली है कुछ मुणी का महाराष्ट मंदिर बनाओंगा और दो साल के अंदर कोए इसा राज नहीं होगा जहां मुद्य का मंदिर नहीं बनाओंगा हर-हर mader Fu ओन छो नो हैich अजहरमे महाघवंदन की सरकार उन है कवसे both busy haul हमी कलाकार थी तोकुल का मोगा यह दो डूराइब है इस दाएँ नायर चाहिवशन लोग से लुगाएं उाएप उस्तिन उसमें लेकिन कहीं हैं एक बात कहते इसुट को दिल से मिला लेते हैं जक्म सिने से लगा लेते हैं हम विहार के लोगों को सिने से लगा लूते हैं कि तुम गालियां सुनी है और यह सरकार है ने बिहार का यह हमारा घुत-वां राइसाब अब आप सोचे हैं राज का मुखमंत्री इसमें लगा हुआ है कि हमारे इंड Rice ना मेना में कैसे बाहर का बैपारी हैं है अब इंडस्ट्री लगे रोजगार मिले हमारा मुखमंत्री लगया जाती जन्गर्ना में विकास की बात कि जाती जन्गना में कि आप कुछ नहीं कर रहे हैं हमारे बिहार उसे कर छलना भी नहीं चाहिए गोले नात को करें आप उन्हें दिल की बाद बताता हूं जब इसी पटना की सरकों में कि सबकों में भाई सुसांसी के लिए लग रहा था उसमें मैंने कहा था एक दिन देखना उद्भव ठाकरे तुमने विहार के एक बेटे को का प्रान लिया है एक दिन देखना तुम्हारा क्या हल होगा आज देखे महादेब जेशी किपावी आज बडवादी के कगार पे है मैं दादे के साथ कहता हूं जिस तरह से कुर्सी गई पाती गई चुनाव चिन गया अब वो जहां मातो श्री में रहता है न वह भी उद्भव ठाकरे का चिनने वाला है